नमस्कार दोस्तों आज मैं आप सबको नियूरो थेरेपी के दो ऐसे पॉइंट बताऊंगा जिससे आपके पेट में गैस बनती हो या आपकी नाभी खिसकी हो या पेट दर्द होता हो ये सारी समस्याइं आपकी अगर ये घर पे आप करवा लेंगे किसी से तो आपकी समस्या घर पे ही ठीक हो सकती है ठीक है तो देखिए कि किस तरह से करना है ठीक है सबसे पहले इस तरह से पेशेंट को लेटा देना है उसके बाद में इस तरह से स्टार्ट करना है अंगूठे पे ही करना है ठीक है और देखिए कि किस तरह से देना है ठीक है अंगूठे के दोनों स कि आपको लोकेशन पता होना चीए कि कहां पर रब करना है ठीक है आइसा नहीं आप नाकून के ऊपर रगड़ रहे हो वह आपको ध्यान रखना है ठीक है अभी दूसरे साइड यानि कि अंगूटे के बगल में कि ट्वंटी टाइम इधर हो गया आप ट्वंटी टाइम इधर यह साइड है कि तीन चार पान छे साथ आट नाव दस ग्यारा बारा तेरह चौदर पंदरह सोले सत्रह अठारह उन्नीस वीस ठीक वीस बार यह करने के बाद में आपको सी एननेस करना है यानि कम्पलीट न्यू नाभी शेट ठीक है निउरो तेरपी में इसे नाभी शेट के नाम से जाना जाता है ठीक है आपको इस तरह से करना है तीन बार करना है ठीक ये एक सेट हुआ तीन बार किया तो एक सेट हुआ मतलब इसमें तीन साइड होते है एक साइड ये हो गया एक साइड ये हो गया और एक साइड ये हो गया ऐसे करने पर एक साइड कहा गया ऐसे ही इनको तीन बार करना होता है ठीक है 6 सेकंड तक दबा के रखना है इस तरह से देखिए पाउडर लगा लेना आए ये ध्यान रहे पहले पाउडर लगा लेजिए नहीं तो फिर इसकिन आपकी थोड़ी रगड सकती है किस सकती है वहाँ पे हो गया ठीक है ये सी एननेस करने के बाद अब इनको स्ट्रेजिंग देना है ठीक है ये जो स्ट्रेजिंग है ये एब्डोमेन सेटिंग के लिए है इससे आपकी नाभी भी सेट होती है पेट में अगर दर्द होगा पेट फूलता होगा वो सबी चीजें आपकी इससे सही होती है ठीक है इस तरह से करना है इस तरह से स्ट्रेजिंग देना है छे सेकंड तक दबा के रखना है फिर उपर कर देना है वापस छे सेकंड तक दबा के रखेंगे तीन बार करना है ठीक है छे से सेकंड के तीन सेट करना है इस पर अब ही अल्टरनेट स्ट्रेचिंग देना है इस से पहले वाला गाप करके इस तरह से गाप करेंगे और एक पर को पकड़के रखना है दूसरे पर को स्ट्रेचिंग देना है मैंने पहले भी इस ट्रीटमेंट का वीडियो बनाया है लेकिन जो लोग कर रहे होंगे उनको बहुत जबरदस्त बेनिफिट मिल रहा है क्योंकि कई लोगों का फॉन भी आता है मेरे पास वो बोलते हैं कि आपका जो ये वीडियो है इससे मुझे बहुत ज्यादा रिलीफ मिल रहा है काफी अच्छा कर रहा हूं ठीक है तो ये आप भी अपने घर पे कर सकते हैं आपको बहुत जबरदस्त इसका रिजल्ट मिलेगा ठीक है ये भी तीन शेट करना है ठीक है इसके बाद हो गया है स्वास नोर्मल रखना है उसके बाद में इस तरह से आप एक पैर को यहां पर रखेंगे सोल्डर पर और दोनों पैरों को नीचे लेके जाना है इस तरह से ठीक है अभी दूसरी तरफ सेम वापस वापस दूसरी तरफ यह भी आपको तीन बार कर लेना है ठीक इसके बाद में नाभी के दोनों साइड इस तरह से हाथ रखने के बाद में पेशेंट को स्वास लेना है और मुझ से छोड़ना है जब मुझ से छोड़ेगा तो पैर को इस तरह से नीचे दबाना है छे से कंड तक दबा के रखेंगे उसके बाद दुबारा करेंगे यह भी तीन सेट करेंगे हम सांस छोड़ो इसके बाद में दोनों पैरों को पखड़ लेना है और सव तक काउंट कर लेना है इस तरह से जैसे पवन मुक्तासन करते है इस तरह से पकड़के रखेंगे और सव तक गिन भी गिन के जैसे आपका सव पूरा हो जाए आप करवट लेके उठ सकते हो ठीक है उठ चाहिए आप करवट लेके उठीए करवट रखेंगे करवट Egypt